तो दोस्तों आज की वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि एनिमेशन को मल्टीपल टाइम्स हम कैसे चला सकते हैं, कैसे रन कर सकते हैं। तो इसके लिए एक सिंपल सी प्रॉपर्टी होती है, आपको क्या करना है, बस यहाँ पे लिखना है एनिमेशन iteration count. ठीक है, जैसे ही इस एनिमेशन iteration count में आप दो लिखते हो फॉर एग्जांपल और इसको रन करते हो तो देखो एनिमेशन अब दो बार चलेगा, रुक गया। ठीक है, ऐसे ही आप इसको पाँच बार लिख दो तो एनिमेशन पाँच बार। ठीक है, जैसे ही पाँच बार कंप्लीट हो गया एनिमेशन रुक जाएगा। क्लियर है। अब पहले सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसके थोड़े से ना ड्यूरेशन बढ़ा देते हैं। By default animation iteration count एक रहता है। ठीक है, एक मतलब एक ही बार चलेगा एनिमेशन अगर आप एनिमेशन iteration count नहीं दोगे तो। और अगर आपने दिया हुआ है, जितने भी आपने नंबर ऐसे पास करे हैं यहाँ पर दो तीन चार पाँच छः, उतनी बार एनिमेशन प्ले होगा। क्या कोई ऐसा तरीका है जिससे ये रुके ही ना और लूप में कॉन्टीन्यूसली चलता जाए? हाँ, तो आपको क्या लिखना होगा यहाँ पे, बस इनफाइनाइट, बस। अब ये कभी रुकेगा ही नहीं और ये एनिमेशन चलता ही जाएगा। होप आपको ये बिल्कुल क्लियर हो गया होगा कि एनिमेशन iteration count कैसे काम करता है। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और देखते हैं डायरेक्शन कैसे काम करती है एनिमेशंस के अंदर।